गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आप सभी लोगों का मैं एक बार फिर से स्वागत करता हूं EAD परिवार में। आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है करंट अफेयर क्लास में। तो करंट अफेयर आप लोगों की डेली मॉर्निंग में साढ़े पाँच बजे चलती है। तो आज डेट आपका छः जुलाई, तो छः जुलाई में यानी कि शनिवार से लेकर सैटरडे आपका, ठीक है ना, उसके बाद संडे हो गया और मंडे, ठीक है, इन तीन दिनों की जो भी क्वेश्चंस होंगे और जो भी इनके जे अपडेटेड जो जे जीएस वाला पोर्शन होगा उसे भी हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे, ठीक है। Good morning, good morning all dear student, good morning. तो जैसे लोग लाइव आते तो आप लोग वीडियो को लाइक भी करते रहिएगा और जो भी बच्चा चैनल से नया जुड़ता है चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहिएगा आप लोग, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, फिर स्टार्ट करते हैं। मैंने आप लोगों को हमेशा से बताया कि रेगुलर एक मॉर्निंग में मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूँगा, डेली जब भी आपका मॉर्निंग में कम से कम पहले के स्टार्टिंग के तीस जो आपकी स्लाइडें मिलती है वो बिल्कुल आप, फिर उसके बाद रिवीजन वाला, अब तो रिवीजन को बताया कि वन लाइनर में होगा, यानी वन लाइनर से पहले जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो सारे नए क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। चलिए अभी बढ़ेंगे हम लोग आज के पहले क्वेश्चंस की ओर। स्क्रीन के सामने दिख रहा बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, देख लीजिएगा। क्वेश्चन कहता है first lichen park in the develop Kumaon Munsiyari area in which this, ठीक है, ये क्षेत्र कहां पे, क्या लिखा गया आपका, first lichen park is develop in Kumaon area Munsiyari में, ठीक है। ये कुमाऊं मुंशियारी एरिया, कुमाऊं एरिया कौन से, यानी कि ये मुंशियारी जो आपका, तो ये कौन से क्षेत्र में आता है, ऐसा क्वेश्चन पूछ रहा है एग्जामिनर आपसे, तो इस क्वेश्चन का ही होगा, ठीक है। जो आपकी स्क्रीन के सामने दिया गया, देश का पहला लाइकेन पार्क कुमाऊं के मुंशियारी क्षेत्र में विकसित किया गया, तो यह क्षेत्र किस राज्य में आता है? बिल्कुल, बहुत बढ़िया, जिसने भी यहाँ पे आंसर दिया उत्तराखंड। ये क्षेत्र मैंने बताया था उत्तराखंड में, अभी उसी एरिया में जहां पर नेपाल के साथ अभी भारत का विवाद चल रहा है, ठीक है, यानी मुंशियारी आपका पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में उत्तराखंड के, जहां पर काला पानी और आपका कौन सा लिपुलेख क्षेत्र वाला जो विवाद चल रहा है उसी क्षेत्र में आता है ये एरिया, ठीक है ना। चलिए बहुत बढ़िया, हम लोग बढ़ते आगे। सभी लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा, सभी विद्यार्थी अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करते रहेंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या बनेगा हमारा, देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, और आप लोगों को मैं बता देता हूँ लाइकेन के बारे में। लाइकेन ऐसी चीजें हैं आपकी, ठीक है, ये इस तरह से प्लांट में आता है, उस एरिया में होगा जहां पर एयर पॉल्यूशन कभी भी बचा, एयर पॉल्यूशन जीरो होगा। एयर पॉल्यूशन जहां पे क्या होगा, जीरो होगा, उसी एरिया में ये प्लांट होता है। यानी कि हम लोग क्या कहते हैं, लाइकेन को सबसे बढ़िया सूचक माना जाता है, ठीक है, वायु प्रदूषण का सबसे अच्छा सूचक माना जाता है किसे, लाइकेन को। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग।
नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। देख लीजिए यहाँ पर, हाँ उत्तराखंड की कैपिटल आपने गैरसैंण बताया, ठीक है। उत्तराखंड की दो कैपिटल हो गई, एक समर कैपिटल एक winter capital. Summer capital Gairsain हो गई और विंटर कैपिटल क्या है आपका देहरादून, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग। वो who has been appointed by the National Green Tribunal Head Committee of the Investigating into Assam gas leak. यहाँ पे क्या दिया गया, who has been appointed by National Green NGT के द्वारा National Green Tribunal to head of the committee investigate into Assam जो गैस लीक हुआ था, असम के अंदर जो गैस लीक हुई थी उसके लिए नेशनल ट्रिब्यूनल के द्वारा एक कमेटी बनाई गई, उस हेड किसे चुना गया, तो इसका हेड चुना गया आपका जस्टिस बीपी काटगी, है ना, जस्टिस बीबी बीपी काटगी को चुना गया है, ठीक है। इसका सही आंसर आएगा आपका बी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। हाँ चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे, तो ध्यान दीजिए यहाँ पे किसे चुना गया, बीपी काटगी को, ठीक है। अगर मैं बात करूं एनजीटी की, तो एनजीटी का पहले तो इसकी फुल फॉर्म पूछेगा, एनजीटी की पहले तो आपसे फुल फॉर्म पूछेगा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ठीक है। नेशनल ट्रिब्यूनल की स्थापना कब हुई थी, तो 2010 एनजीटी की स्थापना। और एनजीटी का काम क्या होता है, मुख्य तौर पर ये भारत में एनवायरनमेंट के क्षेत्र में एक ट्रिब्यूनल है, याद रखना कि आपका एक ट्रिब्यूनल है आपका, ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे हम लोग, बहुत बढ़िया, ठीक। नेक्स्ट इस क्वेश्चन के बारे में हम लोगों ने पढ़ा, अब देखते हैं इसमें डिटेल में कुछ चीजें मिल जाती है हमें, तो याद रखना मैंने ये बताया ना कि 2010 में हुआ था और पर एनजीटी के जो अध्यक्ष है इनका नाम क्या है, जस्टिस आदर्श गोयल, ठीक है। एनजीटी किसके लिए काम करती है, तो मैंने बताया एनवायरनमेंट के क्षेत्र में काम करती है आपका, और एनजीटी के द्वारा National Green Tribunal order for the high level committee look the recent आपका वॉल आउट क्या है, जो ऑयल इंडिया लिमिटेड, ये कहाँ पे आपका बागान असम में, असम में जो अभी इस समय पर जो चर्चा में रहा था असम में, वहां पर आगजनी हुई थी, तो कमेटी चुनी गई, एक असम राज्य सरकार के द्वारा चुना गया और एक कमेटी ये आपकी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन, ठीक है। Which of the following institution has the launch world first online, समझ रहे हो, world first online BSc degree course in the programming and data science. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रोग्रामिंग एंड डेटा साइंस के लिए विश्व का पहला बीएससी जो डिग्री कोर्स लॉन्च किया है, समझ रहे हो, पहला ऑनलाइन बीएससी डिग्री कोर्स किस क्षेत्र में, साइंस की दुनिया में शुरू किया गया, तो किसके द्वारा शुरू किया गया, वो कौन सा इंस्टीट्यूट है, आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। तो कौन सा इंस्टीट्यूट है आपका, बिल्कुल good morning, good morning all dear student, good morning.
इलेक्ट्रिकल पावर बच्चा गुड मॉर्निंग। चलो यहाँ पे ध्यान दीजिए, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा हमारा आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास वो पहला इंस्टीट्यूशन होगा जिसने world first online BSc degree course शुरू किया। और इसमें प्रोग्रामिंग में क्या क्या है आपका, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए प्रोग्रामिंग और डेटा साइंस की बात की गई, ठीक है, प्रोग्रामिंग और डेटा साइंस की। मैंने आपको हमेशा से कहा कि आप लोगों को बहुत आते हुए कुछ महत्वपूर्ण ही चीजें मैं आप लोगों को सिलेक्टेड चीजें बताता हूँ, ठीक है, जिसके एग्जाम में आने के चांसेज ज्यादा होते हैं। लगभग क्वेश्चंस आपको ऐसे मिलेंगे 99% जिनके चांसेज होंगे, ठीक। अब मैं समय बर्बाद बिल्कुल भी नहीं करता आपका, चीजों को बिल्कुल जो आपका एग्जाम ओरिएंटेड होंगे, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, अब डेटा साइंस में आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पे क्या होगा, डेटा माइनिंग की चीजें होगी इसमें, डेटा एंड आपका डेटाबेस एंड प्रोसेसिंग होगी, ठीक, ये सारी चीजें इसमें क्या होगा आपका स्टैटिक हो गया, मशीन लर्निंग हो गई आपका, विजुअलाइजेशन हो गया इसमें। तो ये सारी चीजें डेटा साइंस के अंदर सिंपल सा हमें समझना है कि डेटा साइंस और प्रोग्रामिंग के लिए ऑनलाइन बीएससी कोर्स जो अगर शुरू न किया किसी ने तो वो किसके द्वारा किया गया, आईआईटी के द्वारा ये शुरू किया गया। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर, question number eight. Question number eight क्या कहता है कि तीन साल की अवधि के लिए भारतीय जनसंचार संस्थान के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Who has been appointed as the Director General of Indian Institute of Mass Communication? Indian Institute of Mass Communication, मुझे जहां तक लगता है कि ये प्रोग्रामिंग जेएनयू के द्वारा कराई जाती है। Indian Institute of Mass Communication, सभी को ध्यान होगा कि जो हमारे टीवी चैनल से जुड़े हुए थे, ठीक है, तो ये सभी लोग किससे है, मास कम्युनिकेशन से जुड़े हुए थे, ठीक, जो भी मैंने क्या कहा आपको, ठीक है, जो आपका न्यूज चैनल से जुड़े हुए, ठीक है, ये किससे होंगे आपके मास कम्युनिकेशन के ही तो कोर्स होता है। तो इसके लिए Indian Institute of Mass Communication की बात करेंगे तो संजय द्विवेदी, संजय द्विवेदी को किस रूप में चुना गया, डायरेक्टर जनरल डीजी के रूप में। डायरेक्टर जनरल डीजी के रूप में कौन चुने गए, तो संजय त्रिवेदी को चुना गया किसमें, आई आई आपका एम, ठीक है, Indian Institute of Mass Communication. तो ध्यान दीजिए, Indian Institute of Mass Communication establish कब हुआ था आपका, 1965 में स्टैब्लिश होता है। और इसके चेयरपर्सन कौन है, तो श्री आपका अजय मित्तल। वर्तमान समय पर चेयरपर्सन की मैं बात करूं तो अजय मित्तल इसके चेयरपर्सन हो गए। और याद रखना आप सभी लोग, डायरेक्टर कौन हो गए, संजय द्विवेदी डायरेक्टर हो गए, ठीक है। संजय द्विवेदी अगले तीन साल की अवधि के लिए इसके क्या चुने गए, महानिदेशक के रूप में चुने गए। अब स्टैब्लिशमेंट कभी कभार पूछ लेगा, इसलिए मैं ज्यादा स्टैब्लिशमेंट बहुत कम चांसेस हो कि पूछेगा, ठीक है, तो जो ज्यादा रेयर चांस होगा वही पूछ पाएगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे।
अगला क्वेश्चन क्या रहा हमारा, अगला क्वेश्चन ये ध्यान दीजिए, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, जैसे ऑप्शन देखोगे आप लोग तो आसान सा मिल जाएगा आपको, लेकिन जरूरी नहीं कि इस तरह से क्वेश्चन पूछे। मैंने आप लोगों को क्वेश्चन यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे क्या दिया गया आपका, अ न्यूज़ लेटर्स, ठीक है, नेम्ड मत्स्य संपदा, मत्स्य संपदा करके क्या दिया गया आपका, ठीक है, has been launch the recently is the publish by which of which department. बिल्कुल मत्स्य संपदा नामक समाचार पत्र हाल ही में लॉन्च किया गया, यह किस विभाग के द्वारा प्रकाशित किया जाता है? तो यहां बन सकता था तो वो बनाया गया, लेकिन इससे जुड़ी हुई चीजों को समझना होगा। बिल्कुल आपका जो आपका डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज की बात करेंगे हम लोग, मत्स्य विभाग के द्वारा तो किया जाता है। अब यहां से क्वेश्चन क्या बन सकता है, चलिए ध्यान दीजिए, आपसे सिंपल सा क्वेश्चन दे देगा फुल फॉर्म के लिए। मैं क्या कह रहा हूं आपको, पी एम एम एस वाई, ठीक है ना, P M M M P M M S Y, ठीक है, प्रधानमंत्री, समझ रहे हो इसका मतलब क्या होगा, प्रधानमंत्री समझ मत्स्य संपदा योजना, समझ रहे हो किसके द्वारा, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, केंद्रीय मत्स्य पालन पशुपालन और डेयरी जो मंत्री है, ठीक है, डेयरी डेवलपमेंट मंत्री आपके गिरिराज सिंह जी के द्वारा मत्स्य विभाग द्वारा प्रकाशित प्रधानमंत्री आवास, ठीक है ना, प्रधानमंत्री, सॉरी बच्चा आपका आवास नहीं आ गया इसमें, प्रधानमंत्री, ठीक है, कि क्या बच्चा आपका मत्स्य संपदा योजना को शुरुआत की गई, ठीक है। तो याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आपका, इसके बारे में पूछा जा सकता है। पी एम एम एस वाई का फुल फॉर्म क्या होगा, तो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या बन रहा है, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने दिया गया कि जो आपका क्या है, for the fiscal year 22, fiscal year यानी कि जो हमारा फाइनेंशियल ईयर 2022 के अकॉर्डिंग फिशिंग, ठीक है ना, जो आपका क्या है फिच के अनुसार इंडिया ग्रोथ प्रोजेक्शन बचा आपका हाउ मच द प्रेजेंट, ठीक है, वित्तीय वर्ष 2022 के लिए फिच ने भारत के विकास के अनुमान में कितने प्रतिशत की कटौती की बात की गई, या भारत की जो रहेगी कहां तक रहेगी, ठीक है, इकोनॉमी अगर विकास दर की बात करेंगे तो 8% तक की बात की गई। लेकिन फिच, फिच रेटिंग जो आपका है ये क्या है, अमेरिकन, समझ रहे हो ये क्या करते हैं आपका वैश्विक आधार पर रैंकिंग जारी करती है इकोनॉमिक, समझ रहे हो, तो ये कहाँ की है बच्चे, ये आपका अमेरिकन समझ कंपनी है। फिच रेटिंग क्या है, अमेरिकन कंपनी है, ठीक, जो क्या करती है आपका, तो इसने क्या कहा कि पिछले महीने के अनुपाती 9.5% से 2021 में राजकोषीय जो विकास है वो 8% पर तक गिर जाएगा, ठीक है, 8% का घाटा तक गिर जाएगा, ठीक।
नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। बिल्कुल आपके पास सामने आ गया कि फिट रेटिंग का मुख्यालय कहां पर स्थित है, तो इसका मुख्यालय हो गया आपका कहां पे, न्यूयॉर्क के अंदर। आपसे पूछा जाएगा फिट रेटिंग जो क्या करती है आपका इकोनॉमिक आधार पर वैश्विक समझ जो रेटिंग जारी करती है, तो इस ये कौन से पेरेंट कंपनी है, तो यूएस बेस्ड पेरेंट्स कंपनी है और इसका मुख्यालय कहाँ पे, न्यूयॉर्क के अंदर है। समझ लो इसका मुख्यालय कहाँ पे आपका, न्यूयॉर्क के अंदर स्थित है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 15, कोविड 19 के प्रसार से लड़ने के लिए भारत का पहला प्लाज्मा बैंक या केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा स्थापित किया गया। पिछले दो तीन बार बताया मैंने कि घोषणा करी है, घोषणा करी है कि हम लोग प्लाज्मा बैंक बनाने वाले हैं। तो भारत का पहला, अब क्या बन गया आपके पास, फर्स्ट प्लाज्मा बैंक जो फाइट अगेंस्ट कोविड 19, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल आएगा आपका दिल्ली राज्य सरकार के द्वारा अभी इसे क्या किया गया, भारत का पहला प्लाज्मा बैंक बनाया गया, ठीक। चलिए ध्यान ध्यान दीजिए, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी के द्वारा क्या कहा गया आपका, जो कोविड यहाँ पे सकारात्मक परिणामों को प्राप्त करते हुए राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में कोरोना रोगियों के इलाज के लिए देश का पहला प्लाज्मा बैंक शुरू किया है, ठीक है। तो प्लाज्मा बैंक कहाँ पे, केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली के अंदर बनाया गया। चलिए नेक्स्ट चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर जो आपका 17 क्या दिया गया, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन होगा आपका। Which state launch a campaigning name the Hamara Ghar Hamara Vidyalaya. क्या कहा गया, हमारा घर हमारा विद्यालय, to provide children to school like the environmental at the. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस को घरों में पर्यावरण, समझो क्या कहा गया आपका, एनवायरमेंट की तरफ, घरों में ही क्या स्कूल एनवायरनमेंट की तरफ बच्चा आपका प्रदान करने के लिए हमारा घर हमारा विद्यालय नामक अभियान शुरू करा। सिंपल जो स्कूल का एनवायरनमेंट है उसको घर में ही क्रिएट करने के लिए, इस तरह का एनवायरनमेंट घर में ही क्रिएट हो कि बच्चों को लगे कि घर भी क्या है, स्कूल का है, ठीक है। तो उसी तरह से हमारा घर हमारा विद्यालय नामक अभियान शुरू किया गया। तो इसका राइट आंसर आएगा मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा, मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा ये शुरू किया गया, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए, असम किसने कहा है, किशोर बच्चे ने असम आंसर दिया, नहीं, यहाँ पे ध्यान दीजिए, हमारा घर हमारा विद्यालय जो शुरू किया गया, तो ये शुरू किया गया किसके द्वारा, माई होम माई स्कूल। अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे इसका मतलब क्या होगा, माई होम माई स्कूल, ये शुरू किया गया आपका मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा। और यहाँ पे ध्यान दीजिए आप लोग, ठीक है, तो हमारा घर हमारा विद्यालय फर्स्ट और सेकंड स्टैंडर्ड के लिए, पहली और दूसरी स्टैंडर्ड के लिए, ठीक है, फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास के बच्चों के लिए ये कैंपेन शुरू किया गया, ठीक है। और अब लगता है अगले एक साल तक या इस साल जो एकेडमिक ईयर होगा इसमें इसी तरह से ऑनलाइन पढ़ाई होगी। जहां तक आप लोगों को आने वाले समय की, अभी जुलाई तो निकलने वाला, अब इसके बाद जुलाई भी समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो अब तक अब यही लगता है क्योंकि अभी तो पिछले एग्जाम नहीं हुए, बोर्ड एग्जाम हुआ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या रहा आपका, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, आप लोगों से जुड़ा हुआ अच्छा क्वेश्चन है आपका, गैल्वनाइजेशन रेबार प्रोडक्शन, ठीक है, प्रोडक्शन फैसिलिटी की बात की गई। अभी which state and UT union minister steel Dharmendra Pradhan inaugurate the आपका कॉन्टिन्यूस आपका गैल्वनाइजेशन रेबार प्रोडक्शन आपका क्या फैसिलिटी, यानी कि किस केंद्र शासित प्रदेश में या आपका राज्य में केंद्रीय इस्पात मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने, ठीक है, सतस्थ आपका जस्ती रेबार उत्पाद सुविधा का उद्घाटन किया। रेबार आपके किस इस, स्टील इक्विपमेंट से जुड़े हुए, जो स्टील से बने हुए आपके इक्विपमेंट्स होते हैं उससे जुड़ा हुआ आपका, तो इसे कहां पर आपका समझ लो कहां पे, बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका पंजाब राज्य के अंदर। समझ लो आपका गैल्वनाइजेशन रेबार प्रोडक्शन फैसिलिटी को कहां पे, तो ये इनोग्रेट किया गया पंजाब राज्य के अंदर, समझ लो, जिसके लिए हम लोग अभी तक किस पे डिपेंड हुआ करते थे। एक छोटे से अगर पैच की बात करूं मैं, आपके इलेक्ट्रिकल से जुड़े हुए बहुत सारे जो आपके इक्विपमेंट्स होते हैं उसके लिए हम लोग कहां पर डिपेंड होते हैं, चाइना पे ही डिपेंड होते हैं, ठीक है। तो जो आत्मनिर्भर, अभी ध्यान देना आप सभी लोगों को ध्यान है कि चाइना कोई इस तरह से नहीं कर रहा है कि अभी जो प्रोसेस जो चल रही है आपके, चाहे वो साउथ चाइना सी में हो, चाहे आपका कहाँ पे हो लद्दाख में हो, चाहे यहाँ पे नेपाल अभी जो कर रहा है, या चाहे आपका बांग्लादेश जो करेगा, भूटान जो कर रहा है आपका, वो सिर्फ और सिर्फ चाइना के कहने पे। वजह क्या है, इंडिया बहुत बड़ा मार्केट है आज के टाइम पे, और ये सारी कंपनियां इंडिया की तरफ क्या करेगी, अब समझ आने की कोशिश करेगी, जिस कंडीशन में अभी चाइना ने जो हरकतें करी उसके बाद से, ठीक है। तो उसी डर को बनाए रखने के लिए कि इंडिया ग्रो ना करे, सारी हरकतें इसी वजह से हो रही है, ठीक है। और इंडिया इस समय पर चीजों को लपकना चाहता है, समय का फायदा उठाना चाहता है, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, ये ध्यान दिए आप लोग समझ रहे हो, केंद्रीय इस्पात मंत्री पंजाब के मंडी गोविंदगढ़ में सतत जस्ती रेबार उत्पादन सुविधा का उद्घाटन किया गया, ठीक है। पंजाब के वर्तमान समय पर मुख्यमंत्री कौन है, तो यहाँ पर अरविंदर सिंह, जबकि राज्यपाल कौन है आपके, बीपी सिंह बदनौर पंजाब के क्या हैं, राज्यपाल है, ठीक है। पंजाब राज्य सरकार के द्वारा कोवा, मैंने बताया था आप लोगों को, कोवा एप्लीकेशन लॉन्च किया था किसके लिए, यदि पब्लिक गैदरिंग होती है कहीं पे या कोविड नाइन्टीन से जुड़ी हुई कोई भी समस्या हो तो उसके लिए कंप्लेंट करने के लिए कोवा एप्लीकेशन किसने लॉन्च किया, पंजाब राज्य सरकार के द्वारा ही लॉन्च किया गया था। तो इतनी चीजें समझ में आ गई आप लोगों को।
अच्छा ओके ओके, ठीक है ठीक है कौशल बच्चा, ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं कौशल बच्चे, ठीक है। अच्छा मैं आपका कमेंट्स देख पा रहा हूँ, ठीक, और वो मैंने आपका एक ही कमेंट्स देखा है। चलिए आगे बढ़ेंगे। Who has been appointed as the interim chair International Cricket Council after India's Shashank Manohar step down for is the position? यानी कि आपसे क्या पूछा गया, भारत के शशांक मनोहर के पद से हटने के बाद अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अंतरिम अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो अच्छा क्वेश्चन है आपका, बिल्कुल याद रखना आप सभी लोगों को, आईसीसी के अंतरिम के रूप में किसे चुना गया? तो इनका नाम है इमरान ख्वाजा। इमरान ख्वाजा भी याद रखना, आईसीसी के जो रिसेंटली जो चेयरपर्सन की बात करूंगा मैं या अंतरिम अध्यक्ष की बात करूंगा मैं, तो किसे चुना गया? इमरान ख्वाजा। बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा, समझ लो। मनु साहनी नहीं, मनु साहनी तो आपके क्या है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है, मनु साहनी तो सीईओ है। मैं अध्यक्ष की बात कर रहा हूं, आईसीसी के जो अध्यक्ष के रूप में चुने गए तो वो इमरान ख्वाजा चुने गए। अगर आप लोग मनु साहनी की बात करते हैं, मनु साहनी तो जुलाई मंथ में चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ के रूप में चुने गए, समझ लो वो क्या है, सीईओ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे ध्यान दीजिए, मैंने क्या कहा आपका, शशांक मनोहर आपका किसमें चले गए अभी, स्पोर्ट्स ग्लोबल गवर्नमेंट बॉडी में पहुंच गए। शशांक मनोहर अब क्रिकेट के अलावा जो सबसे बड़ी बॉडी, आपकी ध्यान देना, स्पोर्ट्स ग्लोबल गवर्निंग बॉडी का मतलब क्या होगा, जो विश्व के लिए सभी आपके इवेंट होते हैं, यानी कि बॉडियां इसके नीचे आएगी, चाहे वो आईसीसी हो, चाहे आपका आईओसी हो, चाहे आपका फीफा हो, सभी बॉडी इसके नीचे आएगी, यानी कि उनका रैंक और भी अप हो गया, समझ वो अब किसमें पहुंच गए, स्पोर्ट्स ग्लोबल गवर्निंग बॉडी में पहुंच गए, ठीक है, उसका हिस्सा बन गए वो अभी, ठीक है। क्रिकेट तो आपका क्या था, अब भारत में वो हॉकी हो आपका, चाहे बास्केटबॉल हो आपका कौन सा, तो उससे ऊपर क्या होता है आपका, साई होता है। साई सबको पता है ना, sports authority of India SAI होता है। लेकिन साई के नीचे बहुत सारी अलग अलग क्या आती है, गवर्निंग बॉडी आती है। बीसीसीआई आ गया आपका, कबड्डी के लिए आ गया आपका, अलग अलग आपके स्टेटों की जो स्पोर्ट्स अथॉरिटी हो गई, वो सारी चीजें साई के नीचे आती है। उसी तरह से विश्व लेवल पर आपका स्पोर्ट्स ग्लोबल बॉडी है, उसके अंदर चुने गए कौन, शशांक मनोहर कहाँ पहुंच गए, ठीक है ना। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे आईसीसी की बात करते हैं। आईसीसी के सीईओ कौन है, तो मनु साहनी। और आईसीसी की स्थापना कब हुई, तो ये ध्यान देना, आरआरबी एनटीपीसी में पूछा गया था आईसीसी की स्थापना तो 1909 में हुई थी। और हेडक्वार्टर कहाँ पे आपका, तो हेडक्वार्टर है कहाँ पे, दुबई, यानी कि यूएई के अंदर, संयुक्त अरब अमीरात के अंदर है। और इसका मोटो क्या है बच्चे आपका, cricket for good, cricket for good ICC का क्या है, मोटो होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे।
बिल्कुल, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन, लेकिन साई के अंदर नहीं चुनेंगे, वो ग्लोबल लेवल पे चुनेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे हम लोग। Which Indian umpire has been become the youngest ever for include the International Cricket Council elite जो पैनल है umpire for the upcoming 2020-21 के सेशन में, यानी कि क्या कहा गया, कौन सा भारतीय अंपायर आगामी 2020-21 के सत्र में अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद अंपायरों के एलीट पैनल में शामिल होने वाले सबसे युवा बन गए, ठीक है। तो कौन बन गए? बिल्कुल बहुत बढ़िया, कौन होंगे बच्चे आपका? तो इनका नाम है आपका नितिन मेनन। नितिन मेनन अंतरराष्ट्रीय 2020-21 के लिए जो अंतरराष्ट्रीय अंपायरों का जो पैनल होता है उस पैनल में शामिल होने वाले विश्व और भारतीय अंपायर, सिंपल सा आपसे पूछा जाएगा भारतीय अंपायर कौन है, तो नितिन मेनन। नितिन मेनन की पिक्चर आप लोगों ने देखा होगा कि नितिन मेनन को आप लोगों, ठीक है, तो याद रखिए भारतीय नितिन मेनन इंग्लैंड के बच्चे आपका निगेल लॉन्ग, ठीक है, निगेल लॉन्ग जो थे इस पैनल में उनकी जगह लेंगे, ठीक है, जो निकेल लॉन्ग है उनकी जगह 2000 जो सत्र होगा उसमें अंपायरों के अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद एलीट पैनल में शामिल होने वाले सबसे कम उम्र के अंपायर बन चुके हैं। तो अच्छा क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, तो इसे ध्यान दीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो गया आपका, क्या दिया गया, मारियो, ठीक है, मारियो गोमेज, बहुत important question. Mario Gomez recently announcement किया है, पूर्व क्या थे ये क्रिकेटर थे, इन्होंने रिटायरमेंट की घोषणा कर दी गई। तो ये कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते थे? आपसे दो क्वेश्चन जाएगा। मारियो गोमेज रिसेंटली इन्होंने रिटायरमेंट की घोषणा करी, तो कौन से खेल से जुड़े हुए? तो आपने कहा सर ये किससे जुड़े हुए? फुटबॉल से जुड़े हुए, ठीक है, किससे जुड़े हुए आपका? ये फुटबॉल से जुड़े हुए। अब कौन से कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये कौन से कंट्री को, तो यहां पर मैं अगर आंसर दूं इसका तो जर्मनी को रिप्रेजेंट करते हैं। कौन सी कंट्री को? जर्मनी को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो वॉइस कट रही है, फिर से वॉइस की क्यों इश्यू आ रहा है बहुत ज्यादा? अभी भी वॉइस कट रहा है क्या? आज मुझे लगा नहीं कट, देख के काफी खुश था कि आज वॉइस नहीं कट रहा है, लेकिन फिर से इश्यू आ गया क्या वॉइस का? चलिए आगे चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर, क्योंकि देख लीजिएगा अब हम लोग बढ़ते हैं जर्मनी के बारे में पढ़ लेते हैं। पहले ध्यान देना, जर्मनी के पूर्व स्ट्राइकर मारियो गोमेज, ठीक है, जो अभी क्या हो गया, इन्होंने समझ लो आपका क्या कर दिया, रिटायरमेंट की घोषणा कर दी। जर्मनी की कैपिटल क्या है? बर्लिन। समझ लो करेंसी क्या होगी आपकी, यूरो यहाँ की करेंसी हो गई। और याद रखना Black Forest mountain range, Black Forest mountain range याद रखिए आप लोग, ठीक है। तो कहाँ पे आपका ये Black Forest mountain range Germany के अंदर ही ब्लैक फॉरेस्ट माउंटेन रेंज कहाँ पे आपका? जर्मनी के अंदर है। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया। तो आज मैं आप लोगों को 10 बजे वाली क्लास में यूरोप पढ़ाने वाला हूं। तो यूरोप कॉन्टिनेंट के बारे में जब हम लोग जानेंगे तो वहां पर हमें जानना है ये वाला पोर्शन। जब भी मैं आपको कहता हूं कील नहर, कील नहर किसे जोड़ती है, तो ये देख लीजिए यहाँ पे, ये तो इंग्लिश चैनल है आपका। कील नहर की अगर मैं बात करता हूँ तो ये नॉर्थ सी और बाल्टिक सी वाला पोर्शन ये देख लीजिए। अक्सर मैं आपको कहता हूँ ना कि कील जोड़ती है, ये क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ अक्सर कि कील नहर किसे आपस में जोड़ती है, नॉर्थ सी को बाल्टिक सी में, या मैंने क्या कहा आपका जर्मनी और फ्रांस के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा का नाम क्या है, या जर्मनी और पोलैंड के बीच में इंटरनेशनल बाउंड्री को क्या कहा जाता है आपका, सिखफ्राई है कि मैगिनॉट है कि आपका हिंडनबर्ग है। तो ये सारी चीजें हम लोग 10 बजे वाली क्लास में पढ़ने वाले हैं। आज यूरोप कॉन्टिनेंट के बारे में हम लोग वहां पे पढ़ेंगे। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या रहा आपका? अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने, क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 क्या कहता है? चार साल के कार्यकाल के लिए आइसलैंड के राष्ट्रपति के रूप में फिर से किसे चुना गया? Who has been reappointed, re-elected president of the Iceland for four year. अगले चार वर्षों के लिए, अगले चार वर्षों के लिए किसे चुना गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो याद रखना आइसलैंड के कौन चुने गए, तो इनका नाम क्या बचा आपका? गुंडी, ठीक है ना, जोहानसन, ठीक है, जोहानसन को चुना गया, ठीक है, जॉनसन जो है आपका, तो जोहानसन को क्या चुना गया आपका अभी आइसलैंड का, ठीक है। इन्हें क्या, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग आइसलैंड के बारे में, ठीक। आइसलैंड के पूर्व राष्ट्रपति जो आपका गोएंडी जॉनसन है, उन्हीं को अभी अगले चार वर्षों के कार्यकाल को फिर से चुना गया। यहाँ की कैपिटल क्या होगी आपकी? आपका कैपिटल क्या होगी? रियाक जैकविक, ठीक है, रियाक जैकविक यहाँ की कैपिटल हो गई। और क्रोन यहाँ का क्या हो गया? करेंसी हो गई। क्रोन यहाँ की क्या है? वर्तमान समय पर आइसलैंड की करेंसी है। अगर मैं बात करूं तो आप लोगों को ये आइसलैंड दिखेगा कहां पे? आइसलैंड जिसे हम लोग अग्नि द्वीप भी कहते हैं, मैंने कहा था ना फायर आइलैंड के नाम से, इसे हम लोग किस नाम से जानते हैं? फायर आइलैंड के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो याद रखना जो अग्नि द्वीप आपका आइसलैंड है, इसकी कैपिटल क्या है और लोकेशन जरूर याद रखिएगा। लोकेशन कहाँ पे इसका? नॉर्थ अटलांटिक सी में। अब आपको कहीं पे बताया नहीं से, ना यूरोप में बताया और ना ही आपने इसे कहाँ पे नॉर्थ अमेरिका में बताया। तो याद रखना जहां आपको ग्रीनलैंड दिखेगा, जस्ट आप लोगों को ग्रीनलैंड दिखेगा, उसी लोकेशन पे आपको क्या दिख जाएगा? आइसलैंड। तो आइसलैंड को हम यूरोप के अंदर पढ़ते हैं, आइसलैंड को हम लोग यूरोप कॉन्टिनेंट के अंदर पढ़ेंगे आज वाली क्लास में। आज 10 बजे वाली जो क्लास होगी उस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने क्या दिया गया, समझो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका, who has been appointed as the attorney general of India, ठीक है। क्वेश्चन क्या दिया गया आपका, attorney general of India, government of India for the one year, अगले एक साल के लिए भारत सरकार के द्वारा महान्यायवादी के रूप में किसे नियुक्त किया गया, समझ लो महान्यायवादी के रूप में किसे नियुक्त किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट बच्चा आपका, तो याद रखना किसे चुना गया, के के वेणुगोपाल। मैंने बताया ना आप लोगों को, अगले एक वर्ष के लिए के के वेणुगोपाल को क्या किया गया, इनके कार्यकाल को बढ़ा दिया गया। अगर आपसे एग्जामिनर पूछे कि महान्यायवादी की मैं अगर बात करूं तो महान्यायवादी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 70 व्यवस्था दी गई, समझ रहे हो। महान्यायवादी को कौन चुनता है, तो आपने कहा सर भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा चुना जाता है, भारतीय प्रेसिडेंट के द्वारा उन्हें अपॉइंट किया जाता है। और याद रखना आप सभी लोग, ये जो आपका महान्यायवादी होता है इन्हें क्या कहा जाता है, भारत का, इंडिया का फर्स्ट लीगल ऑफिसर के रूप में आते हैं। भी भारत में सुनवाई करने का अधिकार प्रदान है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर, तो ध्यान दीजिए आप लोग, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया आपका, अब उसी लिस्ट में आगे ध्यान दीजिए कि who has been the reappointed as the solicitor general of, क्या है सॉलिसिटर जनरल, समझ यहाँ पे क्या दिया गया आपका एजी, समझ यहाँ पे सॉलिसिटर जनरल, सॉरी यहाँ पे एडिशनल सॉलिसिटर जनरल आएगा, ठीक है ना। तो याद रखना सॉलिसिटर जनरल ऑफ अगले तीन वर्ष के लिए तो तुषार मेहता, सुता, तुषार मेहता को चुना गया, ठीक है। तो याद रखना आप लोग। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले, यहाँ पे ध्यान दीजिए केंद्र सरकार के द्वारा अटॉर्नी जनरल तो सभी को पता है, लेकिन यहाँ पे क्या दिया गया आपका सॉलिसिटर जनरल, एसजी आएगा आपका, ठीक है, सॉलिसिटर जनरल के रूप में। अच्छा क्वेश्चन में क्या लिखा गया था, जस्ट वन मिनट बचा, हाँ सॉलिसिटर जनरल लिखा हुआ है ना, ये एसजी आएगा, ठीक है, ये एजी नहीं आएगा, एसजी आएगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन क्या है रहा हमारा, सभी लोग ध्यान दीजिए, एक एक क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया आपका, खेल मंत्री किरण रिजिजू के द्वारा निषिद्ध पदार्थों के प्रयोग के लिए जो क्या जो आपकी दवाएं हैं इसके प्रयोग से बचने के लिए जो भी स्पोर्ट्स पर्सन होते हैं उन्हें अवेयर करने के लिए, समझ लो एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया, जाने जाने में वो इन दवाओं का प्रयोग ना करें, ठीक है, इस तरह की प्रतिबंधित चीजों का प्रयोग ना करें, उसके लिए स्पोर्ट्स जो आपका, ठीक है, कौन, खेल मंत्री किरण रिजिजू के द्वारा एक क्या किया गया, मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया। उस मोबाइल एप्लीकेशन को क्या नाम दिया गया, नाडा। समझ रहे हो आप लोग अक्सर सुनते होंगे कि डोप टेस्ट के कारण इस खिलाड़ी को इससे बाहर किया गया। कई बार क्या जानबूझ के नहीं लिया जाता, समझ लो उनके द्वारा कोई भी दवाई, कोई ऐसी चीजें जिसमें अल्कोहल की मात्रा हो तो उन चीजों को जानबूझकर नहीं लिया जाता है, ठीक है। तो किन्हीं कारणों से, तो समझ रहे हो, तो इस तरह की जो भी, तो इसके लिए नाडा के द्वारा उन्हें जो प्रतिबंधित चीजें हैं उसके लिए अवेयर किया जाएगा, कौन सी चीज आपको लेनी है या कितनी मात्रा में लेनी है, उसके लिए नाडा एप्लीकेशन, ये क्या है आपका ऐप है, इसके माध्यम से अवेयर किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 33। क्वेश्चन 33 क्या कहता है आपका, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन आईओसी के नए अध्यक्ष के रूप में किस नियुक्त किया गया? Who है as the new chairman of Indian Oil Corporation, IOC के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ये नियुक्त किया गया आपका श्रीकांत माधव वैद्य को। समझ लो किसे किया गया आपका एस, ठीक है, श्रीकांत माधव वैद्य को चुना गया, ठीक है, आईओसी के नए चेयरमैन। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, समझो आईओसी के श्रीकांत माधव वैद्य को समझ चुना गया, ठीक है, उन्होंने संजीव सिंह का स्थान लिया, तो ये रहा आपका श्रीकांत माधव इंडियन ऑयल, ठीक। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 35। क्वेश्चन नंबर 35 आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लोग देखते होंगे, ठीक है, तो याद रखना आप लोग, who has been appointed as the new chief executive officer, chief executive officer central board of film certificate CBI करूं, केंद्रीय फिल्म प्रमाण बोर्ड के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? पहले तो इसकी फुल फॉर्म जरूर याद रखना, सेंट्रल आपका, ठीक है ना, क्या दिया गया आपका फिल्म जो प्रमाण बोर्ड है, ठीक है, यानी कि आपका समझो अच्छा क्वेश्चन है, सेंट्रल बोर्ड ऑफ फिल्म सर्टिफिकेट, तो कौन चुने गए? बिल्कुल डी इसका राइट आंसर आएगा, रविंदर भास्कर को, रविंदर भास्कर डी इस क्वेश्चन का। अब यहाँ पे थोड़ा चीजों को समझ गए हम क्या क्या चीजें जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। Centre board of film certificate से पूछा जाता है या सेंसर सेंसर बोर्ड के नाम से भी जानते हैं, तो याद रखना इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 1959, 1951 में इसकी स्थापना हुई। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो मुंबई महाराष्ट्र हो गया। वर्तमान समय पर सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो अध्यक्ष आएगा बच्चा हमारा प्रसून जोशी। वर्तमान समय पर प्रसून जोशी क्या है? जो सेंसर बोर्ड है, सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष हैं, ठीक है। और बाकी मैंने आपको बता दिया सीईओ के रूप में कौन चुने गए, भास्कर को चुना गया। इस चीजें याद किया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 37। 37 क्या कहता है कि भारत में राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस, नेशनल डॉक्टर्स डे के रूप में हम लोग प्रत्येक नेशनल डॉक्टर्स डे में प्रत्येक वर्ष सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये कब आता आपका? बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका एक जुलाई को। जुलाई को डॉक्टर्स डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग। यहाँ जे तो आप लोगों को याद होना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपका थीम रखी गई थी कोविड नाइन्टीन मृत्यु दर कम करने के लिए, ठीक है, इसकी थीम रखी गई थी। तो यहाँ पे लेसन आपका मॉर्टेलिटी जो आपका of the COVID nineteen important question है, इस बार रट दीजिए, इसे एग्जाम में जरूर पूछेगा। इसकी थीम आपको एग्जाम में पूछने वाले, मैंने कहा चिकित्सा क्षेत्र जो भी चीजें दिखेगी वो अगले एग्जाम में पूछा जाने वाला है, ठीक। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, जिनेवा के अंदर संयुक्त राष्ट्र और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के लिए भारत के अगले स्थायी प्रतिनिधि के रूप में इसे नियुक्त किया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, who has been appointed as the India next permanent, ठीक है ना, representative for the United Nation and other international in Geneva. तो किसे चुना गया? इंद्रमणि पांडे को, इंद्रमणि पांडे को चुना गया, इंद्रमणि पांडे को चुना गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया आपका, क्वेश्चन नंबर जो आपका, ठीक है, क्वेश्चन जो दिया गया आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कहता है, किस भारतीय क्रिकेटर को विजडन पत्रिका के द्वारा 21वीं सदी में भारत के सबसे मूल्यवान खिलाड़ी के नामित किया गया? Indian cricketer has been named most valuable test player 21 century Wisden के तौर पर चुना गया इन्हें। तो किसे चुना गया? हाँ, अमित चौधरी। अब ये आवाज का इश्यू क्यों आ रहा है समझ रहे हो? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका, सी रविंद्र जडेजा। रविंद्र जडेजा को चुना, याद रखना आप लोग टेस्ट प्लेयर के रूप में, ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे हम लोग। तेज तर्रार ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा को 21वीं सदी में विजडन पत्रिका के द्वारा भारत के, याद रखना विजडन पत्रिका के द्वारा वह तो किया वो विजडन पत्रिका के, लेकिन याद रखना भारत के लिए सबसे मूल्यवान टेस्ट खिलाड़ी के रूप में नॉमिनेट। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। Question number, question number, question number 43 कहता है आपका कि विजडन पत्रिका के द्वारा दुनिया भर में खरीदने के लिए उपलब्ध एक डिजिटल क्रिकेट पत्रिका है। यह पत्रिका कहां पर आधारित है, इस पर बेस्ड है आपका। Wisden magazine is the digital cricket magazine available by the आपका world wide. Where is the this magazine is the based, तो कौन से बेस पे आपका, बिल्कुल याद नहीं, याद आएगा आपका यूके। समझो विजडन पत्रिका पब्लिश होती तो यूके बेस्ड है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या मैंने बताया था कि तो आपसे पूछ लेगा कि where is the headquarter of International Cricket Council का, क्रिकेट काउंसिल का मुख्यालय कहां पर, क्रिकेट काउंसिल मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपका कहां पे, तो आप कहेंगे सर ये कहां पे स्थित है आपका, दुबई के अंदर। दुबई यानी कि यूएई, यूएई का मतलब संयुक्त अरब अमीरात के अंदर स्थित है, संयुक्त अरब अमीरात के अंदर। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे। आइसलैंड के नए राष्ट्रपति के रूप में वो अगले चार साल के लिए चुने गए, तो आपसे पूछ लेगा what is the capital of Iceland, Iceland की राजधानी क्या है? तो जवाब आंसर दीजिए इसका। मैंने बताया था ना करंट अपडेट से जुड़े हुए जो भी जीके होगा आपका वो भी आप लोगों को साथ ही साथ कवर कराया जाता है, ठीक है। तो आप सभी लोग इनका आंसर देते रहिएगा। बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका रेकजाविक, ठीक है ना। यहाँ आइसलैंड की जो कैपिटल और ये कहाँ पे आता है आपका, नॉर्थ अटलांटिक सी के अंदर इसका लोकेशन है, यूरोपियन कॉन्टिनेंट के अंदर। अब ग्रीनलैंड तो आपका नॉर्थ अमेरिका में आ गया, लेकिन ये कहाँ आपका यूरोपियन है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे, तो आगे बढ़ेंगे और वन लाइनर हम लोग पहुंच गए कहाँ पे, वन लाइनर की ओर। तो इन क्वेश्चनों के आंसर आप लोग अब एग्जाम में जो आपसे पूछा जाएगा, और मैंने आप लोगों को जो पढ़ाया है, हिंद महासागर में एक स्थायी सैन्य अड्डा स्थापित करने की योजना बनाने वाला राष्ट्र क्या कहा गया आपका, which nation permanent military base Indian Ocean में, ठीक है। देश होगा आपका, बिल्कुल सही आंसर। इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका, ईरान ने रिसेंटली योजना बनाई है अपना क्या होगा, स्थायी जो आपका सैन्य अड्डा स्थापित करेगा। ईरान की पार्लियामेंट का नाम क्या है, तो मजलिस। ईरान पार्लियामेंट को क्या नाम है आपका, और यहाँ की जो करेंसी आपकी वो क्या है, टोमेन। ईरान की किस नाम से जानी, टोमेन के नाम से जानी जाती है, जबकि पार्लियामेंट को क्या कहते हैं यहाँ पे, मजलिस कहा जाता है, ठीक, को मजलिस कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट ध्यान देना, इस ईरान की जो इस्लामिक रिवॉल्यूशन गार्ड कॉर्प्स है उसके द्वारा योजना बनाई गई कि दो तक हिंद महासागर में अपना स्थायी सैन्य अड्डा बनाया जाने की घोषणा की गई। अगला मुझे क्वेश्चन क्या दिया गया का, ई ब्लड आपका सर्विस मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया। ई ब्लड किया गया, ये भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी के द्वारा एक पहल थी। तो ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया, तो भारतीय स्वास्थ्य परिवार कल्याण एवं स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन जी के द्वारा किया गया। दो चीजें ध्यान देना, ई ब्लड आपका मोबाइल जो सर्विस ऐप है तो ये किसने लॉन्च किया है, भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी के द्वारा लॉन्च किया गया। और इसे लॉन्चिंग डेट पर किसे बुलाया गया था, तो डॉक्टर गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सारे के सारे वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे आपको। अब इस क्वेश्चन का कौन दे रहा है, जल्दी से आंसर दीजिए। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने क्या दिया गया, किस राज्य ने, किस राज्य सरकार ने शहरी गरीबों के लिए मुख्यमंत्री श्रमिक योजना जॉब कार्ड लॉन्च किया? क्वेश्चन दिया गया आपका, which state government launch Mukhyamantri Shramik Yojana job card urban poor की बात की गई, शहरी। तो आंसर क्या आएगा, देखते हैं कौन आंसर देता सबसे पहले। क्वेश्चन थर्ड, मैंने बताया होगा मध्य प्रदेश, और कोई मध्य प्रदेश आए यहाँ पे, मध्य प्रदेश या झारखंड? अभी तक एमपी, उत्तर प्रदेश, एमपी, एमपी, देखते हैं क्या आंसर आता है। तो मैंने आपको बताया था मुख्यमंत्री श्रमिक योजना, श्रमिक योजना जॉब कार्ड जो लॉन्च किया गया किसके द्वारा, तो झारखंड बताया था कि मध्य प्रदेश बताया था। यहाँ पे सारे बच्चों ने मध्य प्रदेश आंसर दिया। क्या मैंने एमपी बताया था क्या? नहीं, मैंने आपको एमपी तो नहीं बताया, एमपी नहीं बताया होगा। अगर एमपी बताया तो इसे करेक्ट कीजिए। झारखंड के मुख्यमंत्री के द्वारा श्रमिक रोजगार मुख्यमंत्री जॉब कार्ड शुरू किया गया किसके लिए? शहरी जो आपका, ठीक है, के लिए झारखंड के मुख्यमंत्री के द्वारा। सभी लोगों ने या तो कॉपी करा, आप सभी लोगों ने कॉपी करा एक दूसरे को, एक दूसरे को कॉपी नहीं करना है, समझ लो। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया आपका, तो झारखंड के शहरी, आप समझ लो मैंने बताया था ना कि झारखंड ने लॉन्च किया। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, appointed as the head coach of Uttarakhand cricket team upcoming जो डोमेस्टिक सेशन होगा, आगामी सत्र के लिए उत्तराखंड क्रिकेट टीम के कोच के रूप में रिसेंटली नियुक्त किया गया उत्तराखंड के लिए, ठीक है ना। हाँ, आप लोग कंफ्यूज हो सकते हैं, संजय कुमार जी कह रहे हैं, इसीलिए मैंने आपको वन लाइनर के आज, वन लाइनर का मतलब क्या होगा, नहीं तो के अकॉर्डिंग आंसर तो दे देते हैं। कभी कभार क्या होता है कि नन ऑफ दीज भी आता है एग्जाम में, क्या होता है नन ऑफ दीज भी आता है, उस समय पर उलझ जाते हैं। अगर हमारे ऑप्शन में अगर आंसर दिया है तब तो ठीक है, लेकिन कहाँ पे उलझ जाते हैं, जहाँ नन ऑफ दीज होता है और हम लोग क्या करते हैं, पहले दूसरे और तीसरे उन तीन ऑप्शनों में ढूँढने की कोशिश, वहाँ आपका गलत करने का, ठीक है, क्योंकि जब आंसर मिलेगा तभी क्लिक होगा। आपको वन लाइनर का भी प्रैक्टिस कराया जा रहा है, ठीक है। तो वसीम जाफर, वसीम जाफर इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर आएगा।
चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग। हाँ था कुल वो कुशल श्रमिक था मध्य प्रदेश का। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर, question number five. Question number five क्या कहता है आपका, किस देश ने जीपीएस जैसी नेविगेशन प्रणाली को पूरा करने के लिए अंतिम आपका, ठीक है ना, विदाऊ करके उपग्रह लॉन्च किया। यहाँ पर फिफ्थ जनरेशन के लिए आपका जीपीएस आधारित आपका भी सैटेलाइट लॉन्च किया गया। किसके द्वारा? जीपीएस लिंक सिस्टम लॉन्च किया गया कौन से देश के द्वारा? बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका चीन के द्वारा रिसेंटली लॉन्च किया गया, ठीक है। चीन की पार्लियामेंट का नाम क्या है? तो आप लोगों ने कहा एनपीसी। एनपीसी का मतलब होता है नेशनल पीपल्स कांग्रेस। चीन की करेंसी क्या है? तो आप कहा सर यहाँ की करेंसी क्या है? युआन यहाँ की करेंसी हो गई, ठीक है ना। यहाँ की करेंसी क्या होगी? करेंसी हो गई। उसके बाद यहाँ का नेशनल गेम क्या है? तो आपने कहा सर यहाँ का नेशनल गेम टेबल टेनिस हो गया। चीन से नेशनल पीपल्स कांग्रेस यहाँ की पार्लियामेंट को कहा जाता है। रेमबिल आपका युआन यहाँ की करेंसी हो गई। और नेशनल गेम क्या हो गया आपका? टेबल चीन का नेशनल गेम। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स आ गया आपका, सीमा सड़क संगठन के बीआरओ के द्वारा देविका ब्रिज कहां पर स्थित किया गया? Recently border road organisation Devika bridge जो आपका कंस्ट्रक्शन की बात करेंगे तो या देविका ब्रिज कहां पर स्थित, समझ रहे हो? तो देविका ब्रिज की बात करी थी हमने, ये कहां पर स्थित है आपका? तो केंद्र शासित प्रदेश हमारे जे के के अंदर स्थित है, ठीक है। अब जे के मैंने बताया आपको इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस में एस्टेब्लिश होता है। और यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? तो जीसी मुर्मू। जीसी मुर्मू क्या होंगे यहाँ के वर्तमान समय पर लेफ्टिनेंट गवर्नर है। बहुत बढ़िया, देखिए कौशल बच्चे ने बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की स्टैब्लिशमेंट भी बताया कि उन्नीस सौ साठ में हुई है, ठीक है। और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? दिल्ली के अंदर स्थित है। अब देख लीजिए आप लोग बहुत सारी चीजें मुझे भी अब मैंने कितना तो मुझे अच्छा लगा कि हमने आपको एक और उस आपने बहुत कुछ अपने आप में एडवांस, ठीक है, और बहुत बढ़िया, ठीक। अब ये कहानी कि में तो आपका बहुत अच्छा, रीजनिंग में भी उतना ही अच्छा है आपका, और अदर जो आपके सब्जेक्ट होंगे तो याद रखना हमें हमेशा से बैलेंस बना के चलना है, समझ रहे हो? हमें हर इक्वल होना है। अगर कंपटीशन लेना है ठीक है, आप लोग जब घर पे वगैरह वगैरह बनाते होंगे तो अगर सब टेस्ट भी अच्छा, तो वही मैं कहना चाह रहा हूं कि हमें हर एक चीज में बैलेंस बना के चलना है। क्यों? टेक्निकल तो आपका हंड्रेड हो जाएगा। आपको मैं एक एग्जांपल देता हूं। अभी रिसेंटली कल संडे को एक मनोहर करके हमारे स्टूडेंट है, आप ही में से कोई होगा मनोहर करके स्टूडेंट, तो वो कहते हैं कि सर मैं अगर टेक्निकल में 95 भी लाता हूं और रीजनिंग में मैं अगर 45 भी लेके आता हूं तो भी मेरा होगा या नहीं होगा मुझे श्योर। उन्होंने सब यही कहा कि 95 अगर मैं टेक्निकल में कर लूं और रीजनिंग में 5 भी कर लूं तो मुझे जीएस में लास्ट टाइम पे 25 भी आएंगे, आए थे लगभग, ठीक है, और उस 25 में भी क्या हो गया, आपके बहुत सारे गलत हो गए, तब भी मेरा क्लियर नहीं हुआ। क्योंकि आप लोगों को याद होगा लास्ट टाइम पे 152 जनरल कैटेगरी के लिए आपका इलेक्ट्रिकल में कट ऑफ गई थी एसएससी, ठीक है। तो मैं यही कह रहा हूं कि हमें सभी चीजों को बैलेंस करके चलना है, रीजनिंग और आपका जीएस में भी बहुत सारे सब्जेक्ट है, कंप्यूटर को भी हमें साइंस ये भी हमें लेके चलना है, हमें जनरल साइंस वाला पोर्शन भी पढ़ना है और करंट नॉट, लेकिन एक कम से कम एक दो घंटे तो दी अपने एग्जाम के अकॉर्डिंग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल बिल्कुल सभी टॉपर हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। किस अंतरराष्ट्रीय संगठन के द्वारा, अंतरराष्ट्रीय संस्था के द्वारा रोहिंग्या मुसलमानों के लिए सुरक्षित वापसी को सुनिश्चित करने के लिए म्यांमार कंट्री के अंदर किसी अंतरराष्ट्रीय संगठन के द्वारा अभी जो यहाँ पे रोहिंग्या, ठीक है, समुदाय है उनका सुरक्षित वापसी के लिए इसको सुनिश्चित करना है म्यांमार को, तो ये किसके द्वारा कहा गया? बिल्कुल आपका यूएनएचआर द्वारा, United Nation Human Right Commission के द्वारा कहा गया। अगर साउंड का इश्यू है तो इस पे जरूर हम लोग काम करेंगे। आज मैं पूरा वीडियो देखूंगा वहां पर कौन सा इश्यू आ रहा है, तो बिल्कुल मैं कोशिश करूंगा, ठीक है। अन्य क्लासों में भी ऐसा होता है, ठीक है, तो मैं वो चीज सारी चेक करूंगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। Question number nine, question number nine क्या कहता है? भारत के बाहर दुनिया का पहला योग विश्वविद्यालय किस देश में स्थापित किया गया? समझो आपका world first yoga university outside of India has been launch country, तो कंट्री का नाम क्या रहेगा आपका? बिल्कुल सही आंसर आपका यूएसए। कहां पे लॉन्च किया गया आपका? यूएसए।
के योग विद्यालय, ठीक है। प्रत्येक वर्ष योगा दिवस कब मनाया जाता है आपका? तो 21 जून को प्रत्येक वर्ष योग डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। हाँ बिल्कुल, साउंड के लिए मैं जरूर कोशिश करूंगा कि ये साउंड का इश्यू सिर्फ मेरे साथ ही होता है बच्चा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। अगला क्वेश्चन क्या आपका, which state government has been plan launch the आपका इंदिरा, समझ लो इंदिरा रसोई योजना। किस राज्य सरकार ने इंदिरा रसोई योजना शुरू कर, तो किसने शुरू कर ये योजना बनाई आपका? बिल्कुल यहां दिया गया आपका, तो गहलोत सरकार का सबसे बड़ा राजस्थान, समझ लो राजस्थान के मुख्यमंत्री गहलोत सरकार के द्वारा क्या कहा गया, शुरू होगी इंदिरा रसोई योजना। इससे पहले इंदिरा थी और अब कौन रसोई योजना, ठीक है। तो ये किया गया किसके द्वारा? राजस्थान मुख्यमंत्री जो आपके क्या है अभी, ठीक है ना, तो गहलोत जी के द्वारा ये कहा गया। चलिए ना, अशोक गहलोत, ठीक है, अशोक गहलोत जी के द्वारा घोषणा की गई थी। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या गया आपका, हाल ही में किस देश ने संयुक्त राष्ट्र शस्त्र व्यापार संधि में शामिल होने का फैसला किया है? यूएन आर्म्स ट्रेड आपका टेरिटरी में होने का फैसला किया गया, तो किसके द्वारा? बिल्कुल सही आंसर आपका किसके द्वारा? चाइना के द्वारा, चीन के द्वारा। लेकिन कब तक शामिल होगा ये पहले भी कई बार कर चुका है। इसके बाद क्या होता है आपका, जो जो आपके पास न्यूक्लियर प्लांट है सभी चीजों के बारे में आपको पब्लिश करना होगा, यूएन के बताना होगा, ठीक है। अगर इसमें तो आपके पास अगर ज्यादा है लिमिट से तो आपको अपने सारे के सारे जो आर्म्स है उन्हें डिस्ट्रॉय करना होता है। तो यहाँ पे चाइना शामिल तो नहीं होगा। यूएन आर्म्स की मैं घोषणा की गई, लेकिन कई बार बहुत में शामिल होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कहता है कि कांस फिल्म मार्केट 2020 में वर्चुअल इंडिया का उद्घाटन किसने किया था? तो ये किया गया था किसके द्वारा? प्रकाश जावड़ेकर जी के द्वारा किया गया था। चलिए नेक्स्ट चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है आपका, which bank launch the KBL micro Mitra, ठीक है, जो माइक्रो एंटरप्राइजेस की बात की गई, समझ लो आपका केबीएल माइक्रो मित्र लॉन्च किया गया तो किसके द्वारा किया गया? बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका किसके द्वारा? कर्नाटक बैंक के द्वारा किया गया, ठीक है। कर्नाटक बैंक का एक नया प्रोडक्ट केबीएल माइक्रो मित्र लॉन्च किया गया, जिसमें माइक्रो मैन्युफैक्चरिंग और सेवा उद्यमों के लिए कार्यशील पूंजी और निवेश का 10 लाख रुपए तक की क्या दी जाएगी? वित्तीय सहायता दी जाएगी, ठीक है। तो आपको सिंपल से याद रखना केबीएल माइक्रो, केबीएल माइक्रो मित्र, ठीक है, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो कर्नाटक के द्वारा इसे लॉन्च किया गया। आज के लिए हम लोग लास्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। लास्ट क्वेश्चन ये है आपकी स्क्रीन के सामने।
2020 की सूची में टाउन एंड कंट्री पत्रिका के शीर्ष वैश्विक परोपकारी लोगों में एक भारतीय शामिल है। समझो कौन है आपका? तो लास्ट क्वेश्चन था आपका नीता अंबानी। रिलायंस फाउंडेशन की चेयरपर्सन थी नीता अंबानी, किसमें? टाउन एंड कंट्री जो आपका ग्लोबल परोपकार हस्तियों में से मात्र एक भारतीय थी, ठीक है। तो ये थे हमारे आज के जो क्वेश्चन हमने आज, ठीक है, वो हमारे कल क्या रहेंगे। हाँ कोशिश यही है बच्चे, वो जो आपके कमेंट्स तो मैं बिल्कुल देख रहा हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं कह सकते, लेकिन फिर भी अभी वर्तमान समय पर जो स्थिति है, स्थितियों में तो अब देख लीजिए सबसे बड़ी स्थिति क्या होती है कि आप लोग चाहे हम लोग हो, ठीक है, सब कुछ बदला जा सकता है लेकिन पड़ोसी नहीं बदला जा सकता है। तो हमें कोशिश यही करनी होगी पड़ोसियों से अच्छे आर्थिक स्थिति पर, ठीक है, हमें स्मार्ट तो बनना ही होगा, लेकिन अपने पड़ोसियों को भी समझ लो, पड़ोसियों के साथ जो रिलेशन है वो अच्छे ही होने चाहिए, क्योंकि सब कुछ बदला जा सकता है लेकिन अपना पड़ोसी नहीं बदला जा सकता है। हमारा हमारा पड़ोसी चाइना है तो चाइना ही रहेगा, नेपाल है तो नेपाल देश ही रहेगा। सिर्फ इतना कर सकते हैं कि उनके साथ जो हमारे रिलेशन है डिप्लोमेटिक तौर पर वो अच्छे हो, समझ लो। हमें एक मधुमक्खी की तरह काम करना होगा इंडिया को, जो इस तरह की मतलब आपको शक्ति बननी होगी। मधुमक्खी पता है ना आपको, मधुमक्खी अगर कोई काट देगा नहीं तो शहद दे ही रही है, ठीक वही कहानी होगी। तो हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। यदि आप लोगों को आप लोग वीडियो को शेयर जरूर करिएगा और जाते जाते को कर दीजिएगा, ठीक है। और जो भी चैनल से नया जुड़ता है बच्चा, वो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। फिर मिलेंगे हम लोग 10 बजे वाली क्लास में यूरोपियन कॉन्टिनेंट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।